बुरा समय आने के दस संकेत। नंबर एक, काली चींटी और नमकीन चीज। garud puran के अनुसार अगर किसी के घर में नमकीन चीज़ों में काली चींटियां लग जाएं तो मानना चाहिए कि उस घर में बुरा समय आने वाला है। नंबर दो, दूध उबलकर गिरना। अगर किसी व्यक्ति के घर में दूध उबालते समय बार बार और लगातार दूध गिर जाता है तो यह दुर्भाग्य का संकेत है। नंबर तीन, तुलसी का सूखना। जिस घर में हरी भरी तुलसी अचानक से सूख जाती है उस घर की समृद्धि रुक सकती है तथा धन हानि का खतरा भी होता है। नंबर चार, कांच का टूटना। अगर किसी व्यक्ति के घर में बार बार ऐसा हो रहा है कि घर में कांच की वस्तुएं टूट रही हैं तो यह अच्छा संकेत नहीं है। नंबर पाँच, बिल्ली का घर में रोना। अगर किसी व्यक्ति के घर में बिल्ली आकर बार बार रोती है तो यह एक बुरा संकेत है। इसका अर्थ यह है कि आने वाले समय में घर में किसी प्रकार की दुखद दुर्घटना हो सकती है। नंबर छः, सपने में बुरा होते हुए देखना। अगर कोई व्यक्ति बार बार सपने देखता है जिसमें उसके साथ या फिर घर वालों के साथ कुछ गलत हो रहा है तो यह सपना घर में आने वाले दुर्भाग्य का सूचक है। नंबर सात, दीपक का बुझ जाना। अगर पूजा घर में बैठकर पूजा की जा रही है और हवा नहीं चल रही है, फिर भी दीपक फड़फड़ा कर बुझ जाता है तो उस घर के लोगों को सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि यह संकेत दुर्भाग्य का सूचक है। नंबर आठ, आंख फड़कना। अगर घर के किसी पुरुष सदस्य की बाईं आंख बार बार फड़कती है तथा महिला सदस्य की दाईं आंख बार बार फड़कती है तो यह भी दुर्भाग्य के आने का एक सूचक है। जिस व्यक्ति के साथ ऐसा हो रहा हो उसे सतर्क हो जाना चाहिए। नंबर नौ, छिपकली का लड़ना। वैसे तो छिपकली अगर घर में होती है तो बहुत ही शुभ माना जाता है, लेकिन अगर घर में छिपकली आपस में लड़ाई करती है तब यह एक दुर्भाग्य सूचक संकेत माना जाता है, यानी घर में कुछ गलत होने वाला है। नंबर दस, बार बार चीजें खोना। अगर किसी के घर में चीजें बार बार खो जाती हैं तो यह भी अच्छा संकेत नहीं माना गया है। इसका मतलब यह है कि आने वाले दिनों में घर में दुर्भाग्य आने के संकेत हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।